ओम शांति। 8 अक्टूबर 2022 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, माँ बाप के तख्त नशीन बनने का पूरा पूरा पुरुषार्थ करना है, अर्थात सूर्यवंशी में राजाई पद पाना है। इसके लिए आज हम स्वमान लेंगे, मैं शिव शक्ति हूँ, अर्थात बाबा के साथ कंबाइंड हूँ, शेर पर सवारी है, अर्थात पांच विकारों रूपी शेर को मैंने जीत लिया है। तो बाबा की याद से और विकारों पर विजय प्राप्त करके माया जीत बनकर आज सारा दिन रहेंगे। माँ बाप के तख्त नशीन बनने का अर्थ ही है संपूर्ण निर्विकारी बनना। इसके लिए आज हम धारणा मूर्त बनेंगे बाबा की श्रीमत को फॉलो करते हुए। तो पहली पवित्रता के लिए धारणा बाबा ने बताई बुद्धि की शुद्धता। इसके लिए बाबा ने कहा घर गृहस्थ में रहते हुए युक्ति से चलना है, खान पान का परहेज रखना है। खान पान का असर बुद्धि के ऊपर आता है, क्योंकि धारणा पढ़ाई बुद्धि के अंदर ही होती है, क्योंकि बुद्धि अच्छी बात को भी ग्रहण करती है, बुरी बात को भी ग्रहण करती है। तो बुद्धि की शुद्धता पर अटेंशन देना है। उसके ऊपर असर खान पान का भी होता है, संग का भी होता है, जो आंखों से देखते हैं उसका भी होता है, जो पढ़ते हैं उसका भी होता है। तो जितना बुद्धि शुद्ध होगी उतना जो बाबा पढ़ाई पढ़ाते हैं वो अंदर धारणा में जाएगी। तो गृहस्थ में रहते पढ़ाई पर भी अटेंशन देना है। दूसरे बाबा की श्रीमत है पवित्र रहने के लिए दिल की सफाई। तो दिल की जितनी सच्चाई सफाई होगी उतना ही संस्कारों में पवित्रता आएगी। तो बाबा ने कहा पुराने संस्कारों के वश होकर अगर कोई पाप कर्म हो जाता है तो बाप को सच सच बतलाना है। सच बतलाने से आधा माफ हो जाएगा। क्षमा मांगने से बाबा कहते हैं कि मैं तुम्हें आगे शिक्षा भी दूंगा। तो पुराने जो संस्कार हैं, जैसे चोरी करना, कोई चीज़ अच्छी लग जाए छिपा के खा लेना, तो तुम्हारा पद भ्रष्ट हो जाता है। तो रियलाइज होने पर बता देना है।
चोरी करना, बिजनेस में ठगी करना, झूठ बोलना, ये सब पुराने संस्कारों के वश जो पाप कर्म होते हैं, तो बाबा को सच सच बतलाना है। तो जितनी सच्चाई सफाई होगी उतनी ही पवित्रता की धारणा होती जाएगी। तीसरा पवित्रता के लिए बोला बाप के साथ प्रीत बुद्धि रखनी है, क्योंकि स्वयं बाप आकर के अपने साथ प्रीत जुड़वाते हैं, अर्थात आत्माओं की अपने साथ सगाई करवाते हैं। तो प्रीत बुद्धि के लिए बाबा ने बोला हड्डी याद करने का पुरुषार्थ करना है। जैसे आशिक माशुक को याद करते हैं, ऐसे बाबा की याद बुद्धि में रहे। चाहे मित्र संबंधियों का हालचाल पूछो, व्यवहार में आओ, लेकिन दिल से बुद्धि से बाबा की याद रहे। उसके लिए आज हम ये स्वमान लेंगे, मैं शिव शक्ति हूँ। हर कर्म करते हुए कंबाइंड होकर के रहेंगे तो बाबा की याद रहेंगी, तो माया पर भी विजय प्राप्त कर लेंगे, क्योंकि बाबा ने अभी हमें तीसरा नेत्र दिया है, हमें त्रिकालदर्शी बनाया है। तो माया के सूक्ष्म रूप को पहचानते जाएंगे तो हमारी कर्म की पवित्रता होती जाएगी, क्योंकि हर कर्म पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर को देख करके करेंगे। तो पवित्रता के लिए बाबा ने बोला प्रतिज्ञा करनी है, ये बाबा का फरमान है, क्योंकि इस समय हमें अगर झाड़ू लगाना पड़े, बर्तन मांजने पड़े, तो भी महावीरता के साथ पवित्रता की धारणा करनी है। तो बाबा ने आज इसके लिए विशेष अटेंशन दिलवाया। तो पवित्रता की जितनी धारणा होगी उतना ही हम ऊंच पद पाएंगे, पढ़ाई पढ़ सकेंगे और ईश्वरीय सर्विस कर दूसरों का कल्याण भी कर सकेंगे। तो इस तरह हम सूर्यवंशी राजाई में ऊंच पद पाने के लायक बनेंगे। ओम शांति।